हेलो बच्चों, आप सभी का मेरे चैनल Learning English पर बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों, आज के वीडियो के अंतर्गत हम डिस्कस करेंगे class 11th की subject English के बारे में। ज-, बच्चों, जैसे कि आप सभी को पता है कि हमारे जो हाफ-ईयरली एग्जामिनेशंस हैं वो स्टार्ट होने वाले हैं 1 फरवरी से, जिसमें यदि बच्चों हम English subject की बात करें तो हमारा English subject का पेपर होगा आपका 9 जनवरी को और उसका टाइमिंग बच्चों 9 से 12 रखा गया है। पहले ये टाइमिंग जो है बच्चों 11th क्लास का जो पेपर था वो 12:30 बजे से रखा गया था, परंतु अब उसमें संशोधन कर दिया गया है और उसमें जो भी संशोधन किया गया है उसके अनुसार अब आपका 9 से 12 class 11th का English का पेपर होगा और यानी कि सारे पेपर होंगे और English का पेपर भी 9 तारीख को इसी समय पर होगा और इसका जो मैक्सिमम मार्क्स हैं वो 80 मार्क्स रखे गए हैं। बच्चों, आप सभी को मैं जानकारी देना चाहूँगी कि हमारा जो हाफ-ईयरली एग्ज़ाम का syllabus है, आपको जैसे कि आपको मालूम होगा कि इस वर्ष आपकी दो पुस्तकें हैं, जिसमें से एक पुस्तक जस्ट टू रीड रखी गई है इस सत्र के लिए 2020-21 के लिए, तो वो बुक है आपकी स्नैपशॉट्स। और आपके जिस बुक से क्वेश्चन आंसर्स बनने हैं, क्वेश्चन आंसर्स आपके एग्जाम में पूछे जाने हैं, वो है आपकी हॉर्नबिल बुक। उसमें से भी कुछ को-, syllabus आपके रिड्यूस कर दिए गए हैं बच्चों, तो हॉर्नबिल में से इस वर्ष आपके सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस इसी बुक से बनने हैं और स्नैपशॉट से कोई भी क्वेश्चंस नहीं पूछे जाएंगे। अब बच्चों, यदि हम हाफ-ईयरली एग्जाम की बात करें जो आपका 1 फरवरी से शुरू होने वाला है और 9 फरवरी तक जो परीक्षा होने वाली है अर्धवार्षिक परीक्षा, उसके अंतर्गत आपका कुछ syllabus पहले से डिसाइड कर दिया गया है, तो उसके अंतर्गत आपको तैयार करना है 1, 2 एंड 4 लेसन्स। 1, 2 एंड 4 लेसन्स ये आपको पूरे हॉर्नबिल बुक के तैयार करने हैं English के लिए। बच्चों, 1 नंबर पे यहाँ पे एक स्टोरी दी गई है the portrait of a lady, जो खुशवंत सिंह, अ, जी के द्वारा तैयार किया गया है। उसके बाद आप फोटोग्राफ एक यहाँ पे पोयम है जो 1 नंबर के अंतर्गत ही ये, अ, पोयम भी रखी गई है शैली टॉल्सन के द्वारा, तो ये भी आपको तैयार करना है। उसके बाद सेकंड नंबर में we are not afraid to die if we can all be together, Gordon Cook and Alan East के द्वारा, ये भी आपको जो है तैयार करना है। और उस lesson number 4 landscape of the soul जो नेटली ट्रूवरॉय के द्वारा तैयार किया गया है और उसी के अंतर्गत आपको एक पोयम भी रखी गई है the voice of the rain, Walt Whitman के द्वारा इसे तैयार किया गया है। तो ये सारा जो सेक्शन है यानी कि 1, 2 एंड 4 आप syllabus में देख सकते हैं। आपके syllabus में भी 1, 2 एंड 4 मेंशन किया गया है। 1, 2, 4 के अंतर्गत जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें आपको जो है इस हाफ-ईयरली एग्जामिनेशन के लिए तैयार करनी है, उस पेपर के लिए जो आपका 9 जनवरी को होने वाला है। तो सभी एमपी बोर्ड के स्टूडेंट्स जो हैं वो इस बात को विशेष ध्यान दें कि आपको इतना जो पोर्शन है आप, आपकी हॉर्नबिल बुक से तैयार करना है। अब बच्चों, यदि हम आगे चर्चा करते हैं तो मैं यहाँ पे बताना चाहूँगी कि आपका जो English का पेपर है वो इस प्रकार से चार सेक्शन में डिवाइड होकर आएगा, जिसमें से आपका जो रीडिंग सेक्शन है वो 26 मार्क्स का होगा, ग्रामर सेक्शन आपका टोटल 8 मार्क्स का होगा, लिटरेचर पोर्शन जैसे कि ये पूरा जो लिटरेचर का ही पोर्शन है ये आपका टोटल अबाउट 30 मार्क्स का होगा, एंड राइटिंग स्किल्स वाले जो क्वेश्चंस आएंगे वो 16 मार्क्स से हो, 16 मार्क्स के होंगे। तो इस प्रकार से यदि आप कैलकुलेशन करते हैं तो टोटल आपका 80 मार्क्स का जो है पूरा पेपर बनकर आएगा। तो बच्चों इसमें से ये लिटरेचर सेक्शन है जो हमने ऊपर अभी आपको समझाया है, बाकी अभी हम रीडिंग, ग्रामर और राइटिंग सेक्शन भी देख लेते हैं। तो चलो बच्चों देखते हैं कि अब इसके अंतर्गत क्या-क्या चीज़ों को रखा गया है। बच्चों मैं बताना चाहूँगी जैसे कि आपकी जो syllabus जो पूरा डिसाइड किया गया है शासन के द्वारा, उसके अंतर्गत आपके 1, 2 एंड 4 लेसन्स रखे गए हैं। पर ये सफिशिएंट आप ना समझें, आप इसको ये ना समझें कि सिर्फ 1, 2 एंड 4 के अलावा अन्य कुछ भी चीज़ें नहीं आएंगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपका पूरा पेपर जो है 80 मार्क्स का बनकर आएगा और 80 मार्क्स के जो नंबर के जो क्वेश्चंस बनेंगे उसके अंतर्गत सारी चीज़ों को, सारे स्किल्स जो आपके रखे गए हैं, रीडिंग, ग्रामर, उसके साथ साथ लिटरेचर और लिटरेचर के साथ साथ राइटिंग, ये सारे सेक्शंस को मिलाकर आपके 80 मार्क्स जो है बनाए जाएंगे। इसके अंतर्गत जैसे कि हम रीडिंग सेक्शन को देख लेते हैं। रीडिंग सेक्शन के अंतर्गत सबसे पहले हमें अनसीन पैसेज तैयार करना है। इस अनसीन पैसेज, ये अनसीन पैसेज आपको एग्जाम में क्वेश्चन पेपर पे वैसे बना बनाया आता है और वो पूरी तरीके से अनसीन पैसेज होता है। इसमें आपको 11 क्वेश्चंस आएंगे जिसमें से आपको 10 अटेम्प्ट करने होंगे, 1 मार्क्स ईच होंगे। इस प्रकार से आपके 10 मार्क्स यहाँ कंप्लीट होंगे। अगेन एक अनसीन पैसेज बेस्ड होगा आपका, एनालिटिकल पैसेज के आधार पर एक और पैसेज आपको दिया जाएगा जिसमें आपको टोटल 9 क्वेश्चंस होंगे, जिसमें से आपको 8 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने होंगे और इसमें आपको 8 मार्क्स दिए जाएंगे। तो और इस प्रकार से जो थर्ड क्वेश्चन बनेगा रीडिंग सेक्शन के अंतर्गत वो होगा आपका नोट मेकिंग एंड समराइजिंग का। तो बच्चों ये क्वेश्चन आप पहले भी अटेम्प्ट कर चुके होंगे अपनी प्रीवियस क्लासेस में, तो इसके अकॉर्डिंग आपको नोट मेकिंग तैयार करना होता है, साथ ही साथ इसमें समरी देनी होती है। तो इसका जो पैसेज आपको दिया जाएगा जिसके आधार पर आप नोट मेकिंग एंड समरी तैयार करेंगे तो वो 200 से 250 वर्ड्स लिमिट का होगा और इसको रीड करने के बाद ही आपको जो है अपना एक नोट मेकिंग तैयार करना होगा जिसका 5 मार्क्स डिसाइड किया गया है और उसी के आधार पर समरी देना होगा जिसका 3 मार्क्स डिसाइड किया गया है। इस प्रकार से यदि हम देखें तो रीडिंग सेक्शन के अंतर्गत आपको टोटल 3 पैसेजेस मिलने वाले हैं। पैसेज नंबर 1 आपका 10 मार्क्स, पैसेज नंबर 2 आपका 8 मार्क्स और पैसेज नंबर 3 जो नोट मेकिंग एंड समरी का होगा वो होगा टोटल 8 मार्क्स। तो इस प्रकार से टोटल 26 मार्क्स आपकी रीडिंग सेक्शन के अंतर्गत बनेंगे। अब यदि हम आगे देखते हैं तो ग्रामर सेक्शन के क्वेश्चंस पर हम यदि चर्चा करते हैं तो ग्रामर सेक्शन के अंतर्गत हमें एमसीक्यू क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस बनेंगे, जिसके अंतर्गत आपको gap filling based on determiners and tenses, यानी कि जो ग्रामर के ये पोर्शंस होते हैं डिटर्मिनर्स एंड टेंसेस, इनके आधार पर गैप फिलिंग वाले जो हैं एमसीक्यू क्वेश्चंस बनाए जाएंगे, जिसमें से आपको टोटल फोर, 5 क्वेश्चंस दिए जाएंगे और आपको 4 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने होंगे, यानी कि 4 क्वेश्चंस एंड फोर, 1 मार्क्स ईच वाले होंगे, यानी कि 4 मार्क्स आपके यहाँ कवर होंगे।
अगेन एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चंस होंगे जिसमें आपको सेंटेंस की रीऑर्डरिंग करनी होगी, जैसे जिस प्रकार से जंबल एंड अरेंज करने वाले सेंटेंसेस आते हैं, तो ये रीऑर्डरिंग एंड ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसफॉर्मेशन यानी कि आपको किसी सेंटेंस के अकॉर्डिंग आपको उसे आपको बताया जाएगा जिसके अकॉर्डिंग आपको सेंटेंस को जो है ट्रांस यानी कि पूरी तरीके से चेंज करना होगा। तो इस प्रकार के क्वेश्चंस भी फोर होंगे, फाइव आपको आएंगे, इसमें से आपको फोर अटेम्प्ट करने होंगे, तो फोर मार्क्स उसके होंगे। तो इस प्रकार से four and four eight marks की टोटल जो है आपकी ग्रामर सेक्शन पूछी जाएगी। ये एमसीक्यू बेसिस पर होगी, जिस पर आपको टोटल फाइव यानी कि टेन क्वेश्चंस होंगे, टेन में से आपको फोर एंड फोर यानी कि एट अटेम्प्ट करने होंगे और एट मार्क्स आपको दिए जाएंगे। अब यदि हम लिटरेचर सेक्शन की बात करते हैं तो लिटरेचर, लिटरेचर सेक्शन आपका total all about the thirty marks है। और इस सेक्शन के अंतर्गत सबसे पहले आपको ये जो लिटरेचर सेक्शन अभी हमने ऊपर डिस्कस किया था, सबसे पहले जितने भी हमने टॉपिक रखे हैं उसके आधार पर ही आपका जो है ये वाला हाफ ईयरली एग्जाम में क्वेश्चंस बनेंगे, उन्हीं one two and four Hornbill book के लेसन्स एंड पोएम्स में से। तो इसमें से सबसे पहले दिया गया है MCQ on extract of poetry, यानी कि आपका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस बनेंगे एक्सट्रैक्ट के आधार पर, एक्सट्रैक्ट आपको पोइट्री के दिए जाएंगे और इसमें से आपको दो एक्सट्रैक्ट होंगे जिसमें से आपको एनी वन करना होगा और इसको जब आप करोगे तो उसमें थ्री क्वेश्चंस होंगे, वन मार्क्स ईच, यानी कि थ्री मार्क्स आपको दिए जाएंगे। इसी प्रकार से अगेन एक एमसीक्यू बेस्ड एक्सट्रैक्ट आएगा जो आपका प्रोज पर डिपेंड करता होगा, यानी कि पोस्ट प्रोज वाले सेक्शन पर बेस्ड होगा और इसमें भी आपको दो एक्सट्रैक्ट में से एक करना पड़ेगा, तीन मार्क्स का होगा, वन मार्क्स, टोटल तीन मार्क्स होंगे, वन मार्क्स ईच यानी कि क्वेश्चंस में होंगे तीन क्वेश्चन और वन मार्क्स ईच वाले, तो इस प्रकार से आपके थ्री मार्क्स यहाँ पे कवर हो जाएंगे। तो दो एक्सट्रैक्ट हैं, एक पोइट्री से और एक प्रोज से। चॉइस के लिए आपको एक एक यहाँ पे चॉइस भी दी जाएगी। उसके बाद हम MCQ based on text to assess analysis and interpretation skills of students, यानी कि आपके बुक से ही आपको यहाँ पर सेवन क्वेश्चंस दिए जाएंगे। जो आपने बुक पढ़ी है उसी के आधार पर ये क्वेश्चंस होंगे, जिसमें से सेवन क्वेश्चंस में से आपको सिक्स क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने होंगे। ये एमसीक्यू बेस्ड पर होंगे और वन मार्क्स ईच होंगे। इस प्रकार से आपके सिक्स मार्क्स यहाँ पर कवर होंगे। Then two short answer questions होंगे, जिसमें से एक क्वेश्चन प्रोज का होगा और एक क्वेश्चन पोइट्री का होगा, यानी कि टोटल आपके दो क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने होंगे फोर क्वेश्चन में से। दो की आपके पास चॉइस होगी, थर्टी से फोर्टी इसकी वर्ड लिमिट होगी और ये जो है two questions two marks each वाले होंगे। इस प्रकार से आपके यहाँ पे फोर मार्क्स कवर किए जाएंगे। Then again two short answer questions from the prose, यानी कि प्रोज से दो क्वेश्चंस फिर से आपको अटेम्प्ट करने होंगे। तो प्रोज के अंतर्गत आपके आप इसमें देखेंगे वन टू फोर में कितने प्रोज के टॉपिक रखे गए हैं और उनके हिसाब से आपको दो शॉर्ट क्वेश्चंस, आपके दो शॉर्ट आंसर्स वाले क्वेश्चंस आपको तैयार करने होंगे और इसमें आपको जो है तीन क्वेश्चंस टोटल दिए जाएंगे और दो आपको अटेम्प्ट करने होंगे और टू मार्क्स ईच के होंगे, यानी कि फोर मार्क्स आपको अटेम्प्ट करने होंगे जो शॉर्ट टाइप के आंसर लिखने होंगे। अब उसके बाद यदि हम आगे देखते हैं तो आगे हम बात करें तो अब लॉन्ग आंसर्स देख लेते हैं। One long answers type questions पूछे जाएगा, ये प्रोज से पूछे जाएंगे जिसमें आपको टू क्वेश्चंस में से वन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना होगा और ये फाइव मार्क्स का होगा और ये लॉन्ग आंसर होगा और ये बेस्ड ऑन प्रोज होगा। इसी प्रकार से one long answer type questions from poetry, यानी कि पोइट्री से भी दो क्वेश्चंस होंगे जिसमें से एक आपको अटेम्प्ट करना होगा, ये पोइट्री में से होगा और ये लॉन्ग आंसर होगा और इसका नंबर होगा फाइव। तो इस प्रकार से यदि हम पूरे टेक्स्ट बुक के यानी कि लिटरेचर सेक्शन के हम पूरे नंबरों को काउंट करें तो हमारा इस प्रकार से यहाँ पे थर्टी नंबर आपका बनता है लिटरेचर सेक्शन का। तो आपको थर्टी मार्क्स की पूरी पूरी लिटरेचर पूछी जाएगी। अब क्योंकि हाफ-ईयरली एग्जामिनेशंस में only one, two and four chapters रखे गए हैं तो आप उन चैप्टर्स के हिसाब से उनको पूरा तैयार करेंगे। वन नंबर में आपका पोर्ट्रेट ऑफ अ लेडी है, उसी के अंतर्गत आप फोटोग्राफ एक पोएम है, उसके बाद वन के बाद आपको टू नंबर पे we are not afraid to die if we can all be together, आपको ये स्टोरी तैयार करनी है। और उसके बाद फोर नंबर पे आपको एक स्टोरी भी है, साथ में आपको एक पोएम भी है जिसका नाम है the voice of the rain. तो ये पूरा आपको तैयार करना है हाफ-ईयरली एग्जामिनेशन के लिए। उसमें से ऑल अबाउट थर्टी मार्क्स के पूरे क्वेश्चन इसी तरीके से बनाए जाएंगे। अब हम देख लेते हैं राइटिंग स्किल के अंतर्गत कौन-कौन से क्वेश्चंस को रखे गए हैं। राइटिंग सेक्शंस के अंतर्गत आपके टोटल सिक्सटीन मार्क्स के क्वेश्चंस बनेंगे, जिसमें से आपको शॉर्ट राइटिंग टास्क यानी कि नोटिस राइटिंग या इसी प्रकार के जो शॉर्ट कंपोजिशन वाले क्वेश्चंस होते हैं वो पूछे जाएंगे, जिसमें जिनकी संख्या होगी दो और उनमें से आपको वन अटेम्प्ट करने होंगे और जो जिसमें आपको थ्री मार्क्स दिए जाएंगे। इसी प्रकार से एक और शॉर्ट राइटिंग टास्क क्वेश्चंस होगा, जो पोस्टर या इस तरह के जो शॉर्ट कंपोजिशंस होंगे वो एक और क्वेश्चंस आपका इसी पर बेस्ड होगा, जिसमें टू क्वेश्चंस में से वन आपको अटेम्प्ट करने होंगे, थ्री मार्क्स आपको दिए जाएंगे। उसके बाद लेटर्स आपसे पूछे जा सकते हैं, किसी भी टॉपिक पर आपको लेटर्स लिखने के लिए दिया जा सकता है, जिसमें से दो क्वेश्चंस होंगे, जिसमें से वन आपको अटेम्प्ट करना होगा और उसकी नंबर लिमिट दी गई है फाइव। एंड लास्ट में writing compositions based on verbal and visual, इसमें आपको ऐसे पैराग्राफ राइटिंग और जितने भी जो लॉन्ग कंपोजिशंस थे जैसे कि आर्टिकल, स्पीच राइटिंग, इन सब का मिलाकर आपको जो है दो में से दो क्वेश्चंस आएंगे, जिसमें से वन आपको अटेम्प्ट करना होगा और उसकी लिमिट होगी फाइव। तो इस प्रकार से यदि हम राइटिंग स्किल्स के टोटल नंबरों की काउंटिंग करते हैं तो ये आपका हो जाएगा सिक्सटीन नंबर। इस प्रकार से चारों सेक्शन को मिलाकर आपका कंप्लीट 80 मार्क्स का पूरा पेपर तैयार किया जाएगा। तो आप syllabus के हिसाब से जैसा वहाँ पहले से डिसाइड किया गया है कि one two four, one and two and four chapters तो आने ही है हॉर्नबिल बुक से, परंतु जो हमारे क्वेश्चंस होंगे वो सिर्फ उन्होंने लिटरेचर के 1, 2 एंड 4 चैप्टर्स दिए हैं। बाकी आपका पेपर 80 मार्क्स का जब बनेगा तो ये सारी चीज़ों को इंक्लूड करके आपका पेपर तैयार किया जाएगा। तो बच्चों आपको इस तरीके से तैयार करनी है अपनी, ताकि आपको हाफ ईयरली एग्जाम में किसी प्रकार की दिक्कत ना हो और आपका पेपर बहुत ही अच्छा जाए। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि ये जो जानकारी है आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रही होगी। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।